Jai Hind. पिछले VSI वाले video में मैंने बताया था आपको कि VSI क्या होता है और इसे हम स्टोन क्रशर प्लांट में क्यों यूज करते हैं, यानी कि माइन से सैंड बनाने तक का जो सफ़र है उस video में मैंने आपको बताया था। और आज के video में हम जानेंगे कि VSI में कौन-कौन से पार्ट्स लगे होते हैं और इनका VSI में क्या काम होता है। तो बने रहिएगा video के अंत तक। चलिए फिर video को स्टार्ट करते हैं। तो VSI को बनाने में जो मेन पार्ट्स है उसे पहले हम लोग जान लेते हैं। तो यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं ये है टोटल VSI यानी कि vertical shaft impactor. और किसी भी VSI को लगाने के लिए यानी कि इरेक्शन करने के लिए या फिर इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहला जो मेन पार्ट्स होता है वो होता है इसका बेस, यानी कि यहाँ पर जो ये देख रहे हैं चारों तरफ ये यहाँ पर ये फ्रेम है, यानी कि इसी फ्रेम के ऊपर इसे लगाया जाता है। तो फर्स्ट पार्ट हो गया इसका बेस, या फिर इसे आप फ्रेम कर सकते हैं। सेकेंड में क्या आता है, सेकेंड में यहाँ पर आता है ड्राइव डिवाइस। ड्राइव डिवाइस यानी कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इंडक्शन मोटर। यहाँ पर थ्री फेज इंडक्शन मोटर लगाया हुआ है। किसी किसी में यानी कि हाई कैपेसिटी जो VSI लगे होते हैं उसमें एक इस साइड में मोटर देखे होंगे और दूसरा एक दूसरे साइड में भी मोटर लगे होते हैं। वो किस में लगा होता है, जो हाई कैपेसिटी यानी कि हाई क्रशिंग कैपेसिटी जिसमें जिस VSI का होगा उसमें हम कंपनियां जो डिजाइन करती है उसमें दो दो मोटर लगाए जाते हैं और वो ज़्यादा हॉर्स पावर के और ज़्यादा किलोवाट का वो मोटर लगे रहते हैं। तो यहाँ पर आपका बेस हो गया और सेकंड में इंडक्शन मोटर हो गया यानी कि ड्राइव डिवाइस हो गया। अब चलते हैं हम लोग थर्ड में। तो थर्ड में क्या है कि स्पिंडल असेंबली। स्पिंडल असेंबली कहने का मतलब है, तो यहाँ पर जो आप देख पा रहे होंगे कि ये जो यहाँ पर VSI का बीच में जो यहाँ लगा हुआ है ये इस पोजीशन को, इसी को बोलते हैं स्पिंडल असेंबली यानी कि vertical shaft. ये इस टाइप से होगा, वर्टिकल यानी लंबवत ऊपर की ओर खड़ा रहेगा ये, तो इसको स्पिंडल असेंबली बोलते हैं। और इसी के ऊपर जितने भी रोटर असेंबली वगैरह होता है या फिर बुश बेयरिंग जितने भी है इसी के साथ लगाया जाता है ताकि ये रोटेट करे। और इसके बाद में और उसी vertical shaft में यहाँ पर क्या किया जाता है कि उसी के ऊपर पूरा रोटर असेंबली जो है लगाया जाता है। यानी कि स्पिंडल असेंबली के बाद यदि हम उसके बाद का पार्ट से बोले तो उसको इम्पेलर कर सकते हैं। इम्पेलर जिसे आप रोटर कहते हैं, यानी कि यहाँ पर जो है ये, ये एक्चुअली देखा जा रहा है, निरीक्षण किया जा रहा है कि इस रोटर में कुछ फॉल्ट तो नहीं है, तो इसी पार्ट को रोटर कहा जाता है जो कि रोटेट करता है। और किसी भी VSI में जो मेन वर्क है वो रोटर का ही होता है। ये क्या करता है कि मटेरियल को चारों तरफ डिस्ट्रीब्यूट करता है यानी छींट देता है, जिसका जिसके कारण क्या हो जाता है, जिसके कारण जो मटेरियल है वो राउंड शेप में हमें मिलता है। इसके बाद आगे चलते हैं।
उसके बाद का जो पार्ट्स है वो है डिस्ट्रीब्यूटर प्लेट, जहाँ पर मटेरियल गिरता है या फिर रोटर के बॉटम में लगा रहता है। यानी कि यहाँ पर जो ये पार्ट देख पा रहे हैं, ये क्या होता है कि रोटर जहाँ लगता है और इसमें यहाँ पर रोटर लगने के बाद इसी के ऊपर ये फिक्स कर दिया जाता है, ये डिस्ट्रीब्यूट करता है। यानी कि रोटर तो आपका मूव कर ही रहा है, यानी कि रोटेट कर ही रहा है, लेकिन इसका शेप जो है, शेप इस इस टाइप से बना रहता है ताकि इसके ऊपर जब मटेरियल ऐसे ऐसे गिरना चालू हो तो ये चारों तरफ इस इस टाइप से छींट ले और डिस्ट्रीब्यूट करे, यानी कि चारों तरफ फेंकता है। और यहाँ पर जो खांचेदार देख रहे हैं, ये सब एरिया में टोटल जगह ये मटेरियल को छींटता है, यानी कि फेंकता है, और जिसके कारण क्या होता है कि मटेरियल राउंड से बनता है। तो यहाँ तक आपको डिस्ट्रीब्यूटर प्लेट तक तो आपको क्लियर है। और इसको रोटर बॉटम प्लेट भी बोला जाता है, अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग इसका नाम बोला जाता है। और इसके बाद में हम लोग चलते हैं नेक्स्ट वाले जो पार्ट्स है। मेन जो पार्ट्स किसी भी वीएसआई के अंदर होता है वो यहाँ यहीं पर लगा रहता है, यानी कि ये जो रोटर आप देख रहे हैं इसी रोटर के अंदर मेन पार्ट्स होता है। और जो भी प्रॉब्लम आता है, यानी कि 90% के आसपास जो प्रॉब्लम आता है वो प्रॉब्लम आपको इसी रोटर में ही मिलेगा, ठीक है। तो इस रोटर में बहुत सारे पार्ट्स लगे होते हैं और इस रोटर में पार्ट्स लगे रहते हैं जो कि आपको अभी हमने बताया कि इसके पहले जो सात पॉइंट है ऊपर का, यानी कि base, drive plate, spindle assembly, impeller, distributor, crushing cavity. तो क्रशिंग कैविटी यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं, क्रशिंग कैविटी यानी कि जिसे आप टिप और लाइनर बोलते हैं, लेकिन एक्चुअल में ये क्या होता है, एक होता है टिप, यानी कि यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं टिप है, और यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं ये बैकअप टिप है, यानी कि ये टिप्स और ये बैकअप टिप्स। बैकअप इसलिए क्योंकि यहाँ पर साइड में यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि ये टोटल के टोटल ये साइड में लगे हुए हैं और साइड में लगे कारण ये सपोर्ट में लगा हुआ है, इसलिए इसको इस पार्ट को बैकअप टिप कहते हैं और इसको टिप्स कहते हैं। अब यहाँ पर अलग-अलग नाम भी इसको पुकार सकते हैं, जैसे कि ये ऊपर में लगा हुआ है तो ये अपर टिप्स हो गया, बीच में लगा हुआ है तो ये मिडिल टिप्स हो गया, और, और जो सबसे नीचे में लगा हुआ है इसको बॉटम टिप्स कह सकते हैं, <coughs> बॉटम टिप्स। तो इस टाइप से ये टिप्स हो गया, ये बॉटम टिप्स हो गया। और इसके अंदर बहुत सारे वेयरिंग पार्ट्स लगे होते हैं और उसे भी हम लोग जानेंगे। और इसके बाद जो है, और इस पॉइंट पर जो आप देख पा रहे हैं ये क्या है, ये आपको फीड रिंग बोलते हैं। या इसी के अंदर फीड को डाला जाता है और जिसके कारण क्या कहता है ये रोटेट करता रहता है, रोटेट करता रहता है और ये चारों तरफ मटेरियल को छींटता है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा कि ये रिंग, फीड रिंग क्या होता है, फीड ट्यूब क्या होता है, इसी जगह पर आपका फीड रिंग भी लग रहता है, ठीक है। ट्यूब इसलिए बोला जाता है कि ये पाइप के आकार की तरह होता है, इसलिए इसको ट्यूब बोला जाता है। अब यहाँ पर दो पार्ट्स और लगे हैं यहाँ पर, यानी कि यहाँ पर ये पार्ट्स देख रहे हैं चारों तरफ, ये ये क्या हो गया आपका रोटर टॉप वेयर प्लेट हो गया, और नीचे का यहाँ पर आप देख रहे हैं ये हो गया बॉटम वेयर प्लेट, यानी कि रोटर के ये हो गया टॉप वेयर प्लेट और ये यहाँ पर हो गया ये बॉटम वेयर प्लेट। ये किस लिए लगाया जाता है कि ताकि जो मेन बॉडी है रोटर का वो घिस ना पाए, यानी कि कोई भी यदि वेयर प्लेट लग रहा है जहाँ पर वेयर आ रहा है आपको पढ़ने में, तो समझ लीजिए कि वो मेन बॉडी को बचाने के लिए लगाया जाता है। अब इसके बाद और, और एक दो, इसके बाद एक और दो पार्ट्स है उसके बारे में भी जान लेते हैं। चलिए यहाँ पर आपको क्लियर में समझ में आ जाएगा कि कौन-कौन से क्या पार्ट्स हैं, और हर एक कंपनी का कुछ डिज़ाइन में डिफरेंस आपको मिलेगा कि ताकि, क्योंकि हर एक कंपनी का डिज़ाइन अलग-अलग पार्ट्स में, पार्ट्स का डिज़ाइन करते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हो ट्रायल प्लेट है, ये अलग-अलग मॉडल में अलग-अलग डिज़ाइन में आ सकते हैं, क्योंकि हर एक कंपनी का क्या होता है अलग-अलग डिज़ाइन किया हो रहता है। और सेकेंड में आप देख पा रहे हो कि टॉप वेयर प्लेट, यहाँ पर देख रहे हैं टॉप वेयर प्लेट और एक बॉटम वेयर प्लेट, ठीक है। ये क्या होता है, रोटर के एक नीचे लगा रहता है, एक रोटर के ऊपर लगा रहता है। तो ये आपका हो गया दो। यहाँ पर देख रहे हैं फीड रिंग, ये आपका फीड रिंग हो गया, और यहाँ पर एक हो गया फीड ट्यूब, ठीक है। ये इसलिए लगाया जाता है ताकि मटेरियल को डायरेक्ट रोटर के अंदर डाला जाए, ताकि क्या कर सके वो मटेरियल को आसानी से डिस्ट्रीब्यूट करे। और इसके अंदर जितने भी वेयर प्लेट है, जैसे ट्रायल प्लेट हो गया, या फिर टॉप वेयर प्लेट हो गया, या फिर top wear plate, bottom wear plate, ये सब क्या है, ये टोटल का टोटल वेयर प्लेट है, ताकि मेन बॉडी को बचा कर रखा जाए, यानी कि मेन बॉडी यानी कि रोटर ना घिसे, इसके लिए ये सारे पार्ट्स का यूज किया जाता है। यहाँ पर एक और पार्ट्स है, पार्ट्स या फिर बोल सकते हैं कि ये सर्विस के लिए एक्चुअली होता है। यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं ये है इंस्पेक्शन डोर, यानी कि डेली यदि मशीन चल रही है आपकी तो वहाँ पर क्या करना पड़ता है, डेली आपको देखना पड़ता है, इंस्पेक्शन करना पड़ता है। उसके लिए एक इजीली इंस्पेक्शन डोर लगाया जाता है। और यहाँ पर इस लाइन से देख पा रहे हैं ये इसके टॉप कवर होता है, यानी कि कभी भी यदि मेंटेनेंस करना हो या फिर रोटर को बाहर निकालना हो तो यहाँ पर हाइड्रोलिक सिस्टम होते हैं, और हाइड्रोलिक किसी किसी में हो सकता है कि मैनुअल भी हो सकता है, लेकिन इसे आप यहाँ से ऊपर जाएगा, ये ऊपर जाने के बाद इसे आप घुमा के हटा सकते हैं और अंदर का जो भी पार्ट्स है आप आसानी से देखकर यदि उसमें कुछ प्रॉब्लम है तो उसे आप रिप्लेस कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको ये video पसंद आया होगा। दोस्तों यदि इस टाइप के video आप देखना पसंद करते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और video को लाइक कर सकते हैं और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए Jai Hind.